आज की रेसिपी देखते ही आप इसे बनाएंगे और अपने पैसों की जो बचत है ना वो बहुत सारी कर पाएंगे। जी हाँ, मार्केट में ये बहुत ही महंगी, बहुत ही कॉस्टली मिलती है, बट बहुत ही कम सामान के साथ बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में आप इसे अपने घर पर बना पाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। और ये नमकीन शायद ही कोई ऐसा होगा जिसे नहीं पसंद होगी। गारंटी है कि पहली बार में एकदम परफेक्ट बनेगी और इसका टेस्ट इतना आपको पसंद आएगा ना कि मार्केट से लाना आप भूल ही जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने इसे कैसे बनाया है। बस आप मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा और नमकीन कैसी बनेगी उसकी गारंटी मैं आपको देती हूँ, एकदम परफेक्ट वाली। तो चलिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी के जितना पानी ले लिया है और अब पानी डालेंगे सवा कटोरी, यानी कि 1.25 कटोरी जितना। आधा कटोरी नहीं है, बस आप कोई कटोरी, ग्लास, कोई भी मेज़रमेंट आप कर लीजिए बर्तन का। तो देखिए एक कटोरी पूरा डालिए, फिर आधे का भी आधा पानी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक या फिर आधी चम्मच नमक डालना है और दो चम्मच के जितना डालना है तेल। आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं, सरसों का भी आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर मूंगफली का तेल डाला है। गैस हमने ऑन कर दी है, इसको मिक्स कर देंगे और पानी में उबाल आने देते हैं। तो देखिए पानी काफ़ी अच्छे से उबलने लगा है ना। तो जिस कटोरी से पानी लिया था सेम उसी कटोरी से एक कटोरी सूजी लेंगे, यानी कि रवा भी बोलते हैं इसे। मेज़रमेंट एकदम परफेक्ट है। एक कटोरी सूजी के लिए सवा कटोरी पानी। ग्लास कप कटोरी कोई भी आप इस्तेमाल कीजिए, एकदम परफेक्ट बनेगी। और इसे मिला लीजिए। मिलाने के बाद आपको गैस को तुरंत ऑफ कर देना है। गैस को बंद करने के बाद इसको क्या करेंगे ना, इसी बर्तन में रहने देंगे क्योंकि बर्तन काफ़ी गर्म रहेगा और जब इसे हम ढक देंगे ना तो बहुत सारा स्टीम भी इसमें बनेगा, जिसकी वजह से ये सूजी बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगी और ये कुक भी हो जाएगी। तो गैस को मैंने बंद कर दिया है और देखिए कितना ज़्यादा ये गर्म है ना, भाप निकल रही है। तो एक बार इसको मिला देंगे और वापस से इसको हम ढक कर रख देंगे। तो थोड़ी देर के लिए ढक कर रखेंगे, तकरीबन आधे घंटे के लिए, जब तक ये थोड़ा ठंडा नहीं हो जाता है। ठंडे का मतलब है पूरी तरीके से एकदम ठंडा ना करें। और तब तक यहाँ पर हम आगे की तैयारी देख लेते हैं। तो ये मैंने चार मीडियम साइज़ के उबले आलू लिए हैं, इसको छील लिया है। और जो सबसे बारीक वाला ग्रेटर होता है ना, जिसे अदरक वगैरह ग्रेट करते हैं, वही ग्रेटर आपको इस्तेमाल करना है। तो उसी से आलूओं को ग्रेट कर लीजिए। बारीक वाला ग्रेटर इसलिए ना ताकि आलू के कोई बड़े चंक्स वगैरह ना रहें, वो हमें इसमें बिल्कुल नहीं चाहिए। तो आलू आप इसमें कम ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा का मतलब बहुत ज़्यादा मत इस्तेमाल कीजिएगा। तो एक कटोरी सूजी के लिए, सूजी अगर वज़न में देखेंगे ना तो 200 ग्राम के जितना थी, उसके लिए मैंने चार आलू लिए थे मीडियम साइज़ के। और ये सूजी देखिए काफ़ी बढ़िया सॉफ्ट हो चुकी है, फूल चुकी है। तो मसल कर इसको एकदम चिकना सॉफ्ट इसका डो बना लेते हैं। देखिए एकदम चिकना डो हो गया ना, इसका कोई क्रैक्स वगैरह नहीं है, एकदम बढ़िया स्मूथ हो चुका है।
तो अब ये जो उबले हुए ग्रेट किए आलू हैं, ये भी इसमें डाल देंगे और वापस से इसको ना एकदम अच्छे से मसल लेते हैं। एकदम चिकना इसका डो होना चाहिए। जब आलू आप इसमें डालते हैं ना, इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। ट्रस्ट मी गाइज, ये वाली ज़रूर से ट्राई कीजिएगा आप। कोई त्यौहार हो या त्यौहार ना भी हो ना, तो चाय के साथ कुछ ना कुछ तो सभी को चाहिए होता है। ये आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो डो हमारा तैयार है और इसको बनाने के लिए यहाँ पर ये मैंने मेकर लिया हुआ है। ये आपको ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं से भी आप परचेज़ कीजिए, ईज़िली मिल जाता है। थोड़ा सा इस पर तेल लगा लें ताकि ये बहुत ही स्मूथ निकल पाए, वरना ना ये बहुत ही हार्ड चलता है। फिर इसके इस तरीके से रोल बनाइए, इसमें भर दीजिए, देन इसको लॉक कीजिए और चलिए अब चलते हैं फ्राई करने की तरफ। तो तेल का जो टेम्परेचर है ना वो बढ़िया गर्म होना चाहिए। तो ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम बिल्कुल मत कीजिएगा, मीडियम ही रखिएगा, क्योंकि ये सूजी है। हाई फ्लेम आप करेंगे ना तो ये बहुत ही जल्दी से जल जाएगी और तुरंत इसका कलर चेंज हो जाएगा, जो कि वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है जला जला। तो देख सकते हैं ना, ये देखिए। और कुछ सेकंड आप वेट कीजिए, उसके बाद इसको पलट दीजिए। और एक साथ बहुत सारा डालने की ये भी गलती मत कीजिएगा, वरना ये बिल्कुल मैश हो जाएगी, आपका तेल भी ख़राब होगा, आपका सामान भी वेस्ट हो जाएगा। तो ये नमकीन जितनी आसान दिख रही है, आसान तो है, बट अगर थोड़ी सी लापरवाही आप करेंगे तो आपका पूरा सामान भी ख़राब हो सकता है। तो जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आप इसे बनाएं। तो ये देखिए एकदम मस्त, बहुत ही क्रिस्पी हो चुकी है फ्राई ना। तो अब इसे निकाल लेते हैं और सेम इसी तरीके से सारे डो से हम ये नमकीन बना लेंगे। तो देखिए क्या मस्त बन रहा है ना, और बनाने में आपको बहुत अच्छा भी लगेगा। तो सूजी की हमारी जो सेव थी वो तो बन चुकी है, अब आगे की कुछ और भी तैयारियां कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर मूंगफली का तेल लिया है, उसमें थोड़े से काजू ऐड करेंगे और बादाम डाल देते हैं। इसे ना इसी तेल में थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये मैंने लिए हैं मखाने, यानी कि फॉक्स नट या फिर फूल मखाना भी बोलते हैं इसे। और ये सारी चीज़ें बहुत हेल्दी हो जाती हैं ये। और ये नमकीन ना बच्चे हों बड़े हों, कोई ऐसा नहीं होगा जिसे नहीं पसंद आएगी, क्योंकि इसका जो टेस्ट है ना वो आपको आगे दिखाते हैं कि मैंने क्या-क्या चीज़ें इसमें ऐड करी हुई हैं। और ये फ्राई हो चुका है तो निकाल लेंगे। थोड़े से सूखे नारियल लेंगे, उसके हमने इस तरीके से लच्छे काट लिए हैं और इसे भी ना हल्का सा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेते हैं। और ये लच्छे नारियल के बहुत अच्छे लगते हैं, जो मार्केट में नमकीन मिलती है उसमें पड़े होते हैं ना, तो बहुत अच्छे लगते हैं। आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। और ये मैंने लिया है खसखस, यानी कि पोस्ता का दाना बोलते हैं या फिर पोपी सीड्स भी बोलते हैं। तो इसे भी हल्के से तेल में बस इसको रोस्ट करेंगे। और ये ना जब आप इसमें डालेंगे ना तो इसका एक अलग ही क्रंच आता है, बहुत अच्छा लगता है खाने में ये। तो इसमें जो चीज़ें आपको पसंद हो वो डालिएगा, जो नहीं पसंद हो उसको स्किप कर दीजिएगा। और अब थोड़ा सा तेल ज़्यादा मात्रा में लेंगे और इसमें हम पीनट ऐड कर देते हैं, यानी कि मूंगफली, और इसे भी बढ़िया से हम फ्राई कर लेंगे इस तेल में। मूंगफली बहुत लोगों को नहीं पसंद होती है तो बिल्कुल स्किप कीजिए या फिर क्वांटिटी आप कम डाल लीजिए। आप इसमें किशमिश भी फ्राई करके ऐड कर सकते हैं, बट मुझे किशमिश बिल्कुल नहीं पसंद है तो इसीलिए मैं खीर वगैरह में आपने अक्सर देखा होगा कि मैं बिल्कुल नहीं ऐड करती।
और अब यहाँ पर करी लीव्स को भी मैंने धीमी आंच पर फ्राई कर लिया है। तो सारी चीज़ें हमारी अच्छे से फ्राई, रोस्ट सब कुछ हो चुका है। अब बारी आती है मिक्सिंग की। और ये देखिए सेव जो मैंने सूजी की बनाई है, देख सकते हैं ना क्या मस्त इसका क्रिस्प है और बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुई है। तो देख सकते हैं ना, अब इसको एक बड़े से बर्तन में ट्रांसफ़र कीजिए। जो जो चीज़ें मैंने फ्राई करी हुई हैं, जैसे मूंगफली, मखाने, काजू, बादाम, जो भी सारी चीज़ें बारी बारी से इसमें ऐड कर दीजिए। और ये नमकीन आप जानते ही होंगे कि जब आप पैकेट वाली मार्केट से ख़रीदते होंगे ना तो ये आपको कितनी ज़्यादा कॉस्टली पड़ती होगी और क्वांटिटी कितनी कम होती है। तो आपने देखा ना कि जब आप इसे घर पे बनाएंगे तो कितनी ज़्यादा मात्रा में आप बना सकते हैं बहुत ही कम पैसों के साथ। तो फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, भुना जीरे का पाउडर, काला नमक, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और दो बड़े चम्मच ऐड करेंगे चीनी का पाउडर। जी हाँ, शुगर पाउडर, क्योंकि ये वाली नमकीन ना खट्टी मीठी तीखी चटपटी होती है, जो कि इसका फ्लेवर बहुत ही अमेजिंग होता है और ये बहुत ही महंगी भी मिलती है। तो बहुत ही कम पैसों के साथ घर में बनाना कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग है ना, और आपको बनाने में बहुत अच्छा भी लगेगा और खाने में इसका जो टेस्ट है वो सभी को बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, एक बार ये वाली नमकीन बनाकर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आपको ये रेसिपी हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा। तरीका एकदम परफेक्ट है, पहली बार आप बनाएंगे तो भी आपसे कोई भी गलती नहीं होने वाली है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो ट्राई कीजिएगा, फीडबैक देना मत भूलिएगा। और हाँ, नमकीन की बहुत सारी वेराइटी, बहुत रेसिपी मैंने अपने चैनल पर पहले से अपलोड अपलोड करी हुई है, तो आप रेसिपी को ट्राई कीजिए, अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को। वैसे गारंटी है कि ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.